अप्लिकेशन प्रॉसेस क्या है उसके लिए आपको कितने चार्जिस बढ़ने पड़ेंगे और उस कार्ड के आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे यह सारी चीज़े आपको आज के इस वीडियो में बताई जाएंगे इसके अलावा आपको हमारे चैनल पे अल्मुस्ट सभी बैंक्स के लोन स्कीम, क्रेट कार्ड और बैंकिंग स्कीम पे डीटेल वीडियोस मिल जाते हैं चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते हैं और बेल आइकन को दो बाद है ताकि आपको हमारे वीडियो को निडिफिकेशन मिलते रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं ICICI Bank Credit Card के बारे में ICICI Bank Credit Card के बहुत सारे variants offer करता है like ICICI Super Saver Card, ICICI Signature Card, Platinum Card, Make My Trip Card, Amazon Card, Simple Platinum Card बहुत सारे cards आपको offer किया जाते हैं ICICI Bank के दौरा ICICI Bank की एक और खासित है कि आपको lifetime free card भी ICICI Bank के पास मिल जाते हैं जैसे कि आपने last video बनाया था अपना SBA credit card पे SBA का कोई भी credit card आपको lifetime free नहीं आता उसमें कुछ conditions होती है अगर आप certain amount की shopping करते हैं तबी उस साल के लिए उसकी fee जो है वो wave की जाते है otherwise SBA कोई भी आपको lifetime free credit card offer नहीं करता but ICICI Bank आपको lifetime free card offer करता है without any precondition उसमें कोई भी precondition नहीं है अगर आपको वो card मिल जाता है तो आप lifetime free card यूज कर सकते हैं like ICICI Bank का Make My Trip card है जो lifetime free card है ICICI Bank का Amazon Pay जो card है that is also lifetime free card ICICI Bank जो platinum card है that is also lifetime free card इसके लावा और भी बहुत सारे cards है जिनमें आपको कुछ fee भी भरनी पड़ती है लेकिन आपको उस fee के वेबदर में बहुत सारे benefits भी दिये जाते हैं इस video में आपको बताएंगे ICICI Bank Platinum Card जो के एक lifetime free credit card है उसका eligibility criteria क्या रहेगा minimum income जो रहेगी for application of ICICI Bank Platinum credit card is 2.5 lakhs per annum साल की कम से कम 2.5 lakh रुपया income होगी तो आप इस card के लिए apply कर सकते हैं minimum age criteria की बात करें तो कम से कम आपकी age जो 23 years होनी चाहिए तब ही आप ICICI Platinum Card के लिए apply कर सकते हैं अब बात करेंगे ICICI Platinum Card के features की और benefits की सबसे best feature इसका यह है कि यह lifetime free credit card है इसमें आपको lifetime कोई भी charges नहीं देने है ना ही कोई joining fee देनी है और ना ही कोई annual renewal fee देनी है इस पे आपको fuel surcharge पे waiver मिल जाता है online shopping पे जाएंगे तो आपको बहुत सारे discounts और offers मिल जाते हैं बहुत सारे products आप online EMI पे भी खरीच सकते हैं इस card के बहुत सारे benefits बस आपको इसका proper use करना है तो आप इसके सभी benefits का लाब उठा पाएंगे और इसमें आपको 50 days का free credit भी मिलेगा बस आपको billing cycle का ध्यान रखना अगर आप billing cycle को समझ जाएंगे तो बहुत ही easily आप 50 days के free credit का भी इस्तिमाल कर पाएंगे और इसके बाब अगर आप supplementary card भी लेते हैं अगर आप ICICI Bank के credit card लेना चाहते हैं अगर आप ICICI Bank से कोई भी credit card लेना चाहते हैं तो आपको अपना PAN card देना होगा valid address proof देना होगा अपना employment का proof देना होगा अगर आप salary है तो आपको अपनी salary slips देनी होगी अपना employer ID card देना होगा businessman है तो ITR return की copies देनी होगी अपने business activity का proof भी देना होगा इसके लावा आपको अपने salary account की bank statement भी provide करनी होगी इसके लावा आपको अपने salary slips और form 16 प्रोवाइड करना होगा और यह documentation almost universal आप किसी भी bank से credit card लेते हैं तो यही documentation आप से ली जाती है application process बहुत ही easy बहुत ही hassle free है आप अपने घर बैठे अपने mobile या laptop से बहुत ही easily apply कर सकते हैं application link आपको मिल जाएगा description box पे जैसी आप उस link पे click करेंगे तो यह page आपके पास खुल के आएगा जो कि आप screen पे देख पा रहे है how do we get in touch सबसे पहले आपको यहाँ अपना full name एंटर करना जो भी आपका name है आप एंटर कर दिजिए उसके बाद आपको अपना email address एंटर कर दिजिए उसके बाद आपको नई city select करने है अगर आपकी city drop down menu से मिल जाती है तो ok है otherwise other city select कर दिजिए other city select करने के बाद आप city का name यहाँ पर enter कर दीजिए और अपना pan number यहाँ पर enter कर दीजिए और जैसी आप continue पर click करेंगे तो आप इस next page पर आजाएंगे what is your employment type पर इस page पर आपको अपना employment type बताना है कि आप salary है या non salary है अगर salary है तो salary पर click करें non salary है तो self employed पर click करें यहाँ से आप अपनी salary एंटर करेंगे कि आपकी per month salary कितनी है जितनी भी आपकी per month salary आप यहाँ से select कर लीजिए अगर आप non salary है self employed है तो self employed पर click करेंगे और आपकी जितनी भी gross turnover है last year की वो यहाँ से select कर लीजिए और next है has your ITR been acknowledged by income tax department यहाँ पर yes कर दीजि और salary के case में आपकी ITR के बारे में नहीं पूछा गया आपकी company का नाम पूछा गया है जिस भी organization में आप काम करते हैं उसका नाम यहाँ पर लिख दे जो भी नाम है और continue पर click कर देंगे जैसे आप continue पर click करेंगे आप next page पर आ जाएंगे almost there do you have any account with ICICI bank यहाँ आपको बताना तो यहाँ से आप select कर सकते हैं अगर नहीं है तो उसको no account पर रहने दे और continue पर click कर दें जैसे आप continue पर click करेंगे तो almost done उपर आगया है यहाँ पर आपको अपना phone number देना है जैसे आप अपना phone number डालेंगे get OTP पर click करेंगे तो आपको एक OTP आएगा वो OTP आपको यहाँ enter क जाएगा next आपको अपनी date of birth enter कर नहीं है और next आपको I agree का checkbox है I agree to terms and condition of ICICI bank पे click करना है और submit कर देना है that's all इतना ही आपको करना आपका application जो है वो submit हो जाएगा bank के पास चला जाएगा bank आप से contact करता है आप से meeting fix की जाती है आपकी बताई हुई जगा पे bank के executives आते हैं आप से documentation ली जाती है आपको credit card के बारे में बताया जाता है और उसके बाद में आपका credit card application वो process कर दिया जाता है एक चीज़ आपको बता दो कि credit card का application जो है वो mainly आपकी civil score पर भी depend करता है अगर आपका civil बिल्कुल clean होगा आपके civil में कोई भी NP या bad loans नहीं होगे तो आपको easily credit card मिल जाएगा normally अगर बैंकों को दिखा जाए तो 700 से 700 की बीच में आपका civil होता है तो आपको easily credit card मिल जाता है अगर आपका civil काफी low होता है तो banks जो है credit card नहीं देते हैं और एक बात आपको और बता दो अगर आपको ICCA bank credit card application में कोई दिक्कत हो रही है तो आप हमें नीचे comment box में comment करके पूछ सकते हैं आप हमें नीचे comment box में comment करके पूछ सकते हैं मैं definitely कोशिश करूँगा आपकी help करने की for application of ICCA bank credit card तो दोस्तों कैसा लगा आपको आज कहीं वीडियो comment box में comment करके जरूर बताएं अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू for watching